माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी जैसे कई मुख्यमंत्रियों की ज़रूरत है, तभी भारत तरक्की करेगा और विकसित होगा।
क्या नीतीश कुमार में पीएम मटेरियल है?
बिल्कुल, उनके इतना अनुभव मैं नहीं समझता हूँ कि किसी और क्षेत्रीय नेता को है। उन्हें ये तो झुकने वाले नहीं है, गलत चीज़ों पर कभी नहीं झुकते हैं। वो जो सच है सच है, सच का साथ देते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। क्या नीतीश कुमार सारे विपक्ष को एकजुट करने में विफल हो गए? क्योंकि कयास लगाए जा रहे हैं कि नीतीश कुमार फिर से पलटी मार सकते हैं। मेरे साथ JDU सांसद Alok Kumar Suman हैं, इनसे विस्तार से बात करेंगे। नीतीश कुमार ने जो जो ताजगी दिखाई थी विपक्षी दलों को एकजुट करने की, उसमें लगता है विफल हो गए नीतीश कुमार।
नहीं, सबसे पहले आपको धन्यवाद।
जी।
हाँ, ये एक भ्रामक प्रचार है कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री परम आदरणीय श्री नीतीश कुमार जी पलटी मारने वाले हैं। ये ये शब्द का इस्तेमाल आप लोगों को नहीं करना चाहिए।
जी।
हाँ, देश की जनता की भलाई के रूप में और ये देखकर कि सारी विपक्षी पार्टियां भाजपा के अत्याचारों से, उनकी पॉलिसी से जो पस्त हो गई थी, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री जी ने हिम्मत दिखाई और अकेले उन्होंने बिगुल फूंक दिया वो हमारे भाजपा के तरफ और एक अलग महागठबंधन बना लिया ताकि देश को निजात मिले और देश में सही ढंग से, जैसे हमारे माननीय मुख्यमंत्री बिहार में सुशासन की स्थापना की और जैसे न्याय के साथ विकास किया, उस चीज़ को लागू पूरे देश भर में लागू करने की मंशा रखते हुए हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक महागठबंधन बनाया।
जी। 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 नीतीश कुमार ने हिम्मत दिखाई BJP के खिलाफ।
बिल्कुल बिल्कुल हिम्मत दिखाई उन्होंने, जबकि किसी भी विपक्षी पार्टी के कोई भी नेता इसकी तरफ सोच नहीं पा रहे थे कि क्या किया जाए नहीं किया जाए। उस हालत में हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये हिम्मत दिखाई, ये हम उनका आभार व्यक्त करते हैं।
क्या आप लोगों में वो पॉलिटिकल ताकत है जो BJP को हरा सके?
देखिए, किसी भी पार्टी की ताकत जनता होती है।
जी।
जनता हमारे साथ है, हम लोग हराएंगे और हमारे माननीय नेता के नेतृत्व में विपक्ष बिहार का महागठबंधन एक है और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ये प्रयास कर रहे हैं कि सारे विपक्षी, पूरे भारत के विपक्षी दल एक हों और एक होकर हम लोग लड़ें और भाजपा को पस्त करें।
जी। देखिए, आपके नेता काफ़ी ज़्यादा अनुभवी हैं, पिछले 18 वर्षों से बिहार में मुख्यमंत्री बने हुए हैं, अभी भी मुख्यमंत्री हैं। क्या नरेंद्र मोदी के सामने नीतीश कुमार का चेहरा बेहतर है कि नीतीश कुमार सही हैं नरेंद्र मोदी से?
अगर थोड़ा आप समय दें तो मैं कुछ बातें आपको बताऊंगा।
जी। हाँ बिल्कुल।
एक हमारे भारत के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री श्री कौशिक बसु, जो पिछली सरकार में जब यूपीए की सरकार थी उसमें मुख्य आर्थिक सलाहकार थे।
जी। जी।
उन्होंने एक मीटिंग हो रही थी उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में, जिसमें सारे देश के मुख्यमंत्री भाग ले रहे थे और मुद्दा था महंगाई। उसमें उनसे उन्होंने ये कहा था, कौशिक बसु जी ने, कौशिक बसु जी ने कहा था कि अगर मुझे तुलना करनी हो माननीय मुख्यमंत्री श्री तत्कालीन नरेंद्र मोदी जी एवं श्री नीतीश कुमार जी में, तो मैं माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी को नंबर वन रैंकिंग दूंगा, क्योंकि उनकी भाषा बेहद संयत है, बेहतरीन है, दूरदर्शिता है और लोगों में अपील करती है।
जी। जी।
और वहीं हमारे मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की भाषा उत्तेजक है, लोगों में उत्तेजना पैदा करती है। उन्होंने अपनी किताब में यह भी लिखा है कि बिल गेट्स से उनकी मुलाकात थी, मुलाकात के दौरान बिल गेट्स ने कहा था कि अगर मैं अगर किसी नेता को पसंद करता हूं तो हमारे प्रिय नेता है माननीय श्री नीतीश कुमार जी। आपको और भी आगे दो कदम चल के मैं बताऊं कि प्रसिद्ध इतिहासकार रामचंद्र गुहा जी, उन्होंने बोला था कि इस देश में माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी जैसे कई मुख्यमंत्रियों की ज़रूरत है, तभी भारत तरक्की करेगा और विकसित होगा।
क्या नीतीश कुमार में पीएम मटेरियल है?
बिल्कुल, उनके इतना अनुभव मैं नहीं समझता हूं कि किसी और क्षेत्रीय नेता को है। उन्होंने भारत सरकार में भी रह के बड़े बड़े विभागों को संभाला और उसको ऊपर की तरफ ले गए।
जी।
बेस्ट पार्लियामेंटेरियंस का उनको कितनी बार अवार्ड मिला। बिहार में उन्होंने जितनी पॉलिसी लागू की उसमें कम से कम सात आठ पॉलिसी ऐसी है जिसको कि दो साल बाद, तीन साल बाद, पाँच साल बाद भारत सरकार ने उसको एडॉप्ट किया और अन्य राज्य सरकारों ने उसको एडॉप्ट किया। जैसे नल जल की आपकी बात बताऊं, नल जल सुविधा जो उन्होंने शुरू किया तो भारत सरकार ने उसी को घर घर का नल का जल पाँच साल बाद शुरू किया उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में, और 2011 में हम लोगों के यहाँ शुरू हो चुका था और कंप्लीशन के कगार पर था, तब भारत सरकार ने उसको ले आया।
जी।
पर, पर
प्रधानमंत्री से आप भी मुलाकात किए हैं, पीएम से।
हाँ, पर मैं अपनी और बात कंप्लीट करूँ।
जी जी।
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी सबसे पहले पूरे देश में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण दिया, जो आज तक किसी प्रदेश ने या देश ने नहीं दिया। 35 परसेंट नौकरियों में आरक्षण दिया, जो किसी अन्य प्रदेश और भारत सरकार ने नहीं किया।
आप मुख्यमंत्री का गुणगान कर रहे हैं,
जो सच्चाई है मैं बोल रहा हूँ, ये बिल्कुल सच्चाई है।
ये सच्चाई है।
मुख्यमंत्री जी बस निस्वार्थ पूरे अपने बिहार की सेवा कर रहे हैं, बिहार को गड्ढे से निकाल कर अब एक विकासशील राज्य में ले पहुंचाए हैं। अब वो चाहते हैं, उनका सपना है कि बिहार एक विकसित राज्य हो।
आप पीएम से भी मुलाकात किए, चर्चा कुछ और हो रही है।
नहीं, चर्चा तो गलत हो रही है। पीएम हमारे भारत सरकार के हम लोगों के नेता हैं, संसदीय दल, पूरे संसदीय दल के नेता है, संसद के नेता है, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी हैं, तो उनसे तो अपनी मैं मांग को लेकर उनसे मिलूंगा ही।
हाँ। अच्छा। अच्छा, आप अपनी मांग को लेकर के गए थे।
अपनी मांग को लेकर मैं गया था वहाँ।
ये ये बताइए, नीतीश कुमार किसी के सामने झुकने वाले नहीं हैं।
नहीं, ये तो झुकने वाले नहीं है, गलत चीज़ों पर कभी नहीं झुकते हैं। वो जो सच है, सच है, सच का साथ देते हैं।
चलिए, शुक्रिया सर, थैंक यू.